हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 10 profit and loss exercise 10 A question 4 से स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज 10 ए की फोर्थ वीडियो है। स्टूडेंट्स, class 8 के जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है उनका सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। क्वेश्चन 4 है, Manjeet bought an iron safe for rupees 12,160 and rupees paid and paid rupees 340 for its transportation. Then he sold it for rupees 12,875. Find his gain percent. अब बच्चों इस क्वेश्चन को ना पहले ध्यान से समझो। अब यहाँ पर क्या है, जो मंजीत ने आयरन की जो सेफ परचेज़ की है वो इतने में की है और जो उसके ट्रांसपोर्टेशन पे खर्चा है वो 340 है। अब बच्चों ये जो खर्चा है ये आप किस में डालोगे? ऑब्वियसली ये आप कॉस्ट प्राइस में डालोगे ना, तो इस ये इन दोनों को मिलाकर ये बन गई हमारी क्या है, cost price of iron safe, और ये बन गया हमारी एसपी ऑफ आयरन सेफ। ठीक है, तो पहले हमने लिखे हैं यहाँ पर question 4, CP of iron safe कितना है, रुपीज़ 12,160, और इसके पेड्स फॉर इट्स ट्रांसपोर्टेशन, या आप लिख दो यहाँ पर, या ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस ऐसे लिख सकते हैं, पेड फॉर इट्स ट्रांसपोर्टेशन, वो कितने पे किए उन्होंने, रुपीज़ 340। अब बच्चों ये दोनों क्या है, हमने ये क्या किया, पे किए हैं, तो इतना मतलब कि ये, इसका मतलब कि ये कॉस्ट प्राइस में आते हैं। ठीक है ना, तो ये अब हमारी क्या होगी, टोटल सीपी लिख दो या एक्चुअल सीपी ऑफ सेफ लिख दो। तो यहाँ पे लिखेंगे टोटल, एक्चुअल भी लिख सकते हैं, सीपी ऑफ आयरन सेफ कितना आ जाएगा, rupees 12,160 plus rupees 340, तो कितना करेंगे इसको, ज़ीरो आ जाएगा, 6 प्लस 4 10, 0 1 कैरी, 3 4 5, रुपीज़ 12,500 आ गया। और एसपी कितनी है, एसपी ऑफ आयरन सेफ वो कितने हमारे पास, रुपीज़ 12,875। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, जो एसपी है वो सीपी से जाता है, SP is greater than CP, then क्या हुआ है, हमें गेन हुआ है। ठीक है, गेन कैसे निकालते हैं, एसपी माइनस सीपी, मतलब कि रुपीज़ Twelve thousand eight hundred seventy five minus rupees twelve thousand five hundred, ठीक है, माइनस किया सेवेंटी फाइव, एट में से फाइव लेस किया थ्री, रुपीज़ थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव हमारा क्या आ गया, गेन आ गया। अब यहाँ पर क्या पूछा गया है, फाइंड हिज गेन परसेंट। हमने गेन परसेंट निकालना है, तो गेन परसेंट को निकालना है, देखो इसको हमने परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। गेन परसेंट का मतलब क्या हुआ, जो ये गेन आया है इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या लिखेंगे, गेन लिखेंगे सबसे ऊपर और इसमें हम सीपी लिखेंगे, ठीक है ना। तो सीपी हम क्यों लिखते हैं, देखो सीपी हमारा क्या है, एक बेस प्राइस है, ठीक है। अगर हमने ये परचेज की नहीं होगी तो हम कैसे इसको बेच सकते हैं और कैसे हम प्रॉफिट और लॉस को निकाल सकते हैं, ठीक है। इसलिए हमेशा आपने सीपी को ही लिखना है और मल्टीप्लाई परसेंटेज निकालना है, हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब गेन हमारे पास कितना है, थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव, सीपी हमारे पास कितना है, ये वाला टोटल सीपी लिखनी है हमने, twelve thousand five hundred multiply hundred, zero से ज़ीरो कट गया, परसेंटेज आएगा यहाँ पर। अब ये किस पे कट जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव थ्री डायरेक्ट भी काट सकते हो। देखो one twenty five multiply three, three five ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन कैरी, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, थ्री वन ज़ा थ्री, तो वन ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव, तो गेन कितना आ जाएगा, थ्री परसेंट, ठीक है। तो आंसर में आप लिख सकते हो gain equal to three percent, right. अब हम करते हैं क्वेश्चन फाइव। क्वेश्चन फाइव क्या है, देखो अब बच्चों क्वेश्चन फाइव में देख लो, ये है Robin purchased an old car for rupees seventy three thousand five hundred. He spent rupees ten thousand three hundred on repairs and paid rupees twenty six hundred for its insurance. Then he sold it to mechanic rupees eighty four thousand two hundred forty. What was his percentage gain और लॉस? तो हमने पहले देखना है कि हमें गेन हो रहा है या लॉस हो रहा है, ठीक है। तो अब बच्चों जो ये एक्सपेंस आ गए ना, देखो यहाँ पर हिंट दिया गया, इनको ओवरहेड एक्सपेंसेस भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें इनको ऐड करके हमारे पास क्या है, एक्चुअल सीपी आ जाएगी कार की। तो यहाँ पर क्वेश्चन फाइव, तो हम यहाँ पर लिखेंगे पहले CP of an old car कितना है, रुपीज़ सेवेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पर रिपेयर चार्जेस कितने हैं, रिपेयर चार्जेस वो कितने आए, रुपीज़ टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। और इंश्योरेंस चार्जेस कितने हैं हमारे पास, रुपीज़ ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। अब यहाँ पर लिख दो total CP, total CP of an old car. अब बच्चों देखो यहाँ पर बिल्कुल हमने सीक्वेंस में लिखे तो इनको हम ऐड कर सकते हैं क्योंकि इनको ऐड ही करेंगे। Zero zero six plus three nine, nine plus five fourteen, four one carry, four plus two six, eighty six thousand four hundred हमारी ये क्या आ गई, सी पी आ गई। और सोल्ड टू मैकेनिक, तो एस पी ऑफ अ कार कितने आ गई, rupees eighty four thousand two hundred forty. अब बच्चों यहाँ पर क्या है, सी पी जो है एस पी से ज़्यादा है, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या है, C P is more than S P. जब सी पी ज़्यादा हो, मतलब कि ख़रीदा हमने ज़्यादा में है, बेचा हमने कम में है, तो हमें क्या होता है, लॉस होता है। तो लॉस क्या होगा, सी पी माइनस एस पी। तो सी पी कितनी है हमारे पास, rupees eighty six thousand four hundred minus rupees eighty four thousand two hundred forty. तो माइनस करेंगे, एटी फोर ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा। अब ज़ीरो में से फोर लेस नहीं कर हो सकता, तो टेन में से फोर लेस किया सिक्स, यहाँ रह गया थ्री, थ्री में से टू लेस किया वन, और यहाँ पर रह गया सिक्स में से फोर लेस किया टू, और एट में से एट लेस किया ज़ीरो। तो हमारे पास लॉस कितना आया, टू वन सिक्स ज़ीरो का लॉस आ गया। अब हमें क्या निकालना है, लॉस परसेंट निकालना है। लॉस परसेंट कैसे निकालेंगे, loss upon C P into hundred percent. Loss कितना आया, two one six zero upon C P हमारे पास कितने आ गई, ये आई है eighty six thousand four hundred multiply hundred percent. अब बच्चों ज़ीरो से ज़ीरो कट गई, ठीक है। अब हमने देखना है ये किस पे कट रहा है, ठीक है। अब किस पे कट सकता है ये, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर के टेबल में कट जाएगा। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, रिमाइंडर वन सिक्सटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ज़ीरो, फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, यहाँ पर रिमाइंडर टू ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर। अब किस टेबल पे कट जाएगा ये, सिक्स के टेबल में कट जाएगा। सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर ज़ीरो और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ट्वेंटी वन में से हमने एटीन को लेस किया, हमारे पास आया थ्री थर्टी सिक्स हो गए हैं, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। अगेन ये किस पे कटेगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, हाँ सिक्स के टेबल में कट जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, रिमाइंडर थ्री थर्टी, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, आगे थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो हमारे पास कितना आ गया, फाइव अपॉन टू परसेंट आ गया। और यहाँ पर न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर से बड़ा है तो इसको हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फाइव में से फोर लेस किया वन, तो हमारे पास कितना आ गया, two whole one upon two percent, ठीक है। तो हमारे पास आंसर में लिख देंगे लॉस कितना है हमारे पास, Two whole one upon two percent. ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये क्वेश्चन फिफ्थ को सॉल्व करना है। अब हम करते हैं क्वेश्चन सिक्स। क्वेश्चन सिक्स है, Hari bought twenty K G of rice at rupees thirty six per K G and twenty five K G of rice at rupees thirty two per K G. He mix the two varieties and sold the mixture at thirty eight per K G. Find his gain percent in the whole transaction. अब बच्चों यहाँ पर हरी ने क्या किया, टू टाइप्स ऑफ वैरायटी के राइस खरीदे। ठीक है, ट्वेंटी के जी उसने खरीदा थर्टी सिक्स पर के जी के रेट से, और उसने जो दूसरी वैरायटी खरीदी है वो ट्वेंटी फाइव के जी खरीदी है थर्टी टू पर के जी के प्राइस से। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पर आपने लिखना है, तो यहाँ पर वैरायटीज़ लिखी है तो आप लिख सकते हैं फर्स्ट वैरायटी, इसको फर्स्ट वैरायटी बोल सकते हैं, इसको सेकंड वैरायटी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे C P of rice of first variety, first variety. ठीक है, अब बच्चों यहाँ पर फर्स्ट वैरायटी कितनी है, रुपीज़ थर्टी सिक्स पर के जी। तो यहाँ पर क्या है, रुपीज़ थर्टी सिक्स को हम क्या करेंगे, पर केजी है। अब ये जो रेट दिया गया है एक केजी का दिया गया है, पर हमने कितना खरीदा है, ट्वेंटी के जी। तो हम क्या करेंगे, रुपीज़ थर्टी सिक्स को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, थ्री टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन कैरी, टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस प्लस वन टू सेवन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन आ गया ना। तो जो एक वैरायटी है जिसने ट्वेंटी के जी जो राइस थी थर्टी सिक्स पर के जी से, वो टोटल उसका प्राइस कितना आएगा, रुपीज़ सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। तो C P of rice of second variety, second variety हमारे पास क्या है, रुपीज़ थर्टी टू पर के जी, और कितने उसका के जी क्या है, twenty five, rupees thirty two पर के जी, और यहाँ पर कितना टोटल के जी कितना, ट्वेंटी फाइव। तो थर्टी टू को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, five two ten zero one carry, five three fifteen plus one sixteen, two two ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा six, six plus four ten zero one carry, six seven eight. तो हमने कितने खरीदी, रुपीज़ एट हंड्रेड। ठीक है, तो इनका टोटल ये हो गया इसका सेकंड वैरायटी का। अब हमने निकालना है total CP of both variety. ठीक है ना, total CP of rice of both variety. तो इसमें हम क्या करेंगे कि रुपीज़ सेवन ट्वेंटी को में रुपीज़ एट हंड्रेड को ऐड कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, ज़ीरो और टू आ जाएगा, एट प्लस सेवन फिफ्टीन आ गया। तो इसकी जो चावल की, सॉरी राइस की जो सीपी कितनी आ गई, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ट्वेंटी आ गई। अब बच्चों यहाँ पर क्या है कि he mix the two variety and sold the mixture rupees thirty eight पर के जी। अब उसने क्या किया, ये जो दोनों वैरायटी है ना, तो इनको मिक्स कर दिया। अब मिक्स करके पहले इनकी क्वांटिटी क्या बन गई, क्वांटिटी कितनी थी, ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी। पहले हम क्वांटिटी निकालते हैं, total quantity of mixed rice वो कितनी होगी हमारे पास, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव के जी हो गया। ठीक है, अब हमने निकालना है कि total SP of mixed rice. अब टोटल एसपी कितनी है, यहाँ पर क्या है, रुपीज़ थर्टी एट पर के जी है। तो आपने क्या करना है, रुपीज़ थर्टी एट को ये टोटल क्वांटिटी बन गई थी उससे मल्टीप्लाई कर देंगे फोर्टी फाइव से। अब फोर्टी फाइव को थर्टी एट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, एट फाइव ज़ा फोर्टी, ज़ीरो फोर कैरी, एट फोर ज़ा thirty two plus two plus four thirty six, three five ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन कैरी, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन। अब ऐड कर लेते हैं, six plus five eleven, one one carry, seven one seven one zero. तो एस पी कितनी आ गई, rupees seven one seven one zero. तो अब यहाँ पर क्या है, सी पी था हमारे पास वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ट्वेंटी और एस पी आ गई rupees one thousand seven hundred ten. मतलब कि एस पी जो है सी पी से ज़्यादा है, S P is more than C P. Then हमें क्या हुआ है, गेन हुआ है। अब गेन कैसे निकालेंगे हम, S P minus C P. S P कितने हैं, rupees seven hundred seventeen ten minus rupees fifteen twenty. Seventeen ten में से फिफ्टीन ट्वेंटी को माइनस करेंगे, ज़ीरो आया। अब यहाँ पर वन में से टू लेस नहीं हो सकता, कैरी किया, इलेवन में से टू लेस किया तो हमारे पास कितना आ जाएगा यहाँ पर नाइन, और सिक्स में से फाइव लेस किया वन आ गया। ठीक है, तो गेन हमारे पास कितना आएगा, रुपीज़ वन हंड्रेड नाइन्टी। अब हमने क्या निकालना है यहाँ पर, इन्हें पता है find his gain percent in the whole transaction, gain percent निकालना है। ठीक है, तो गेन परसेंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, gain upon C P multiply hundred percent. देखो मैं बार बार आपको फॉर्मूला लिख के बता रही हूँ ताकि आपको फॉर्मूला याद भी हो जाए। ठीक है, तो गेन कितना है वन हंड्रेड नाइन्टी, सी पी हमारे पास कितना आया था total one five two zero multiply hundred, zero से ज़ीरो कट गई। अब इस देख लो किस पे कटेगा ये, टू के टेबल कट जाए, टू फाइव ज़ा टेन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और यहाँ पर मैंने टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब ये किस पे कटेगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, नाइनटीन में से सिक्सटीन ऐसे नहीं ना, नहीं टू के टेबल में काट देते हैं इसको, है ना, टू के टेबल में ही काट देते हैं। टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, रिमाइंडर वन, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अब ये किसी भी टेबल पे नहीं कट रहा, तो हम क्या करेंगे, मेरे ख्याल से तो किसी पे भी नहीं कट रहा और डायरेक्ट भी नहीं कट रहा, है ना। तो 95 को 5 से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर आएगा Percentage लिखना है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू कैरी, फाइव नाइन ज़ा forty five plus two forty seven, forty seven upon thirty eight आ गया परसेंट, ठीक है। अब हम इसको क्या करते हैं, इसका यहाँ पर रफ में निकाल लेते हैं, इसको डिवाइड कर देते हैं। फोर सेवेंटी फाइव को थर्टी एट से मल्टीप्लाई किया तो कितना आएगा, थर्टी एट वन ज़ा थर्टी एट, है ना। अब एट सेवनटीन में से एट लेस किया तो नाइन आ गया, आगे नहीं जाएगा तो ऊपर से हमने फाइव को उतार लिया। अब किस पे जाएगा जी, थर्टी एट थ्री ज़ा कितना था, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर टू कैरी, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस टू इलेवन आ गया, तो बड़ा आ रहा है, तो थर्टी टू टू ज़ा थर्टी एट टू ज़ा टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्स वन कैरी, टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, ठीक है ना, प्लस वन सेवन आ गए यहाँ पर। अब फिफ्टीन में से हमने सिक्स को माइनस किया तो हमारे पास कितना आ गया, नाइन आ गया। सेवेंटी थर्टी एट को टू से मल्टीप्लाई, टू एट सिक्सटीन सिक्स सेवेंटी सिक्स आया, तो नाइन्टी फिफ्टीन में से सिक्स लेस किया नाइन, नाइन में से सेवन लेस किया वन आ गया, ठीक है। अब हम इसको आगे नहीं सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, ट्वेल्व होल नाइनटीन अपॉन थर्टी एट परसेंट, ठीक है बच्चों। ये आगे कट भी सकते हैं, तो नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट, तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व होल वन अपॉन टू परसेंट। तो हमारे पास लॉस कितना आ गया, ये लॉस यानी गेन आया, सॉरी गेन, आंसर में लिखेंगे gain equal to twelve whole one upon two percent, ठीक है बच्चों। इस तरह से आपने ये क्वेश्चन सिक्स को सॉल्व करना है। आई होप आपको ये क्वेश्चन सिक्स अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मैसेज कर सकते हैं। बच्चों अगर वीडियो यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम क्वेश्चन सेवन से स्टार्ट करेंगे। बच्चों एक बात मैं आपको और बताना चाहती हूँ, अगर आप क्लास सिक्स और क्लास सेवन की बुक RS Aggarwal के चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो क्लास सिक्स और क्लास सेवन की प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप प्लेलिस्ट में जाकर किसी भी चैप्टर की वीडियो को देख सकते हैं।